नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc Tailor चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बहुत से लोगों को क्या होता है कि ऊपर की जब सेटिंग करते हैं धागे की तो उनका नीचे गड़बड़ हो जाता है। यानी कि अगर ऊपर दाना दे रही है और ऊपर का धागा उन्हें सेट करा तो वो नीचे दाना देने लगती है, और नीचे दाना अगर दे रही है और उन्होंने सेट करा मशीन को नीचे से तो वो ऊपर दाना देने लगती है। और ऐसे ही सिलाई खींचने का प्रॉब्लम होती है, सिलाई अगर ऊपर खींच रही है तो सही करते हैं ऊपर की तो नीचे खींचने लगती है। तो ये सारी प्रॉब्लम आती हैं। तो इस वीडियो में आज हम आपको यही बताएंगे कि किस तरीके से इसको सही कर सकते हैं। तो इसमें हम आपको सेटिंग बताएंगे किस तरीके से आप इस धागे को सेट कर सकते हैं। इससे आपकी ना ही ऊपर खींचेगी, ना ही नीचे खींचेगी, ना ही ऊपर दाना देगी, ना ही नीचे दाना देगी। तो सबसे पहले हम आपको चला के दिखाते हैं कि आपकी कैसे ये प्रॉब्लम आती है। ओके, तो जैसा कि मैं यहाँ पर इस कपड़े पे चला रहा हूँ। ओके, देखिए ये इस तरीके से चल रही है और नीचे देखिए हमारी इस तरीके से आ रही है। ओके, यानी कि सिलाई सही नहीं आ रही है, सिलाई नीचे खराब आ रही है। तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा टाइट करेंगे। यही तो करना है क्योंकि नीचे गड़बड़ चल रही है तो हमको ऊपर टाइट करना है। अब देखिए कैसी चलती है ये। तो देखिए अब इतनी दे रही है, लेकिन हम इसको और टाइट करते हैं। और देखिए टाइट करते हैं थोड़ा सा। तो ये देखिए ये हमारी अब ऊपर दाना देने लगी, नीचे की सिलाई सही हो गई, ऊपर दाना आने लगा। तो अब इसको जो है इस प्रॉब्लम को सही कैसे करते हैं वो मैं आपको बता दूं। तो एक बार और मैं आपको दिखाता हूं। तो ये देखिए ये हमारी ऊपर दाना दे रही है और नीचे हमारी सही है। तो देखिए हमने लूज करा तो नीचे प्रॉब्लम शुरू हो गई। तो ये प्रॉब्लम आती है इस तरीके से। तो ऐसे में लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। अब हम आप ऊपर का धागा टाइट करेंगे तो नीचे गड़बड़ हो जाए, मतलब नीचे सही चलने लगेगा तो ऊपर गड़बड़ हो जाएगा। तो इसकी वजह से लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो इसको कैसे सही करते हैं वो मैं आपको बता दूं। तो इसके लिए क्या करना है, आपको दोनों तरफ का जो ऊपर का धागा है और नीचे का जो धागा है दोनों आपको टाइट कर लेना है। पहले पहले आपको फुल टाइट, मतलब फुल नहीं, बॉबिन का धागा जो है वो आपको नॉर्मल टाइट कर लेना है। टाइट अगर नहीं है तो आप चेक करें, आपका धागा लूज होगा, नीचे का भी और ऊपर का भी। ये प्रॉब्लम तब आती है जब हमारे दोनों धागे ढीले चल रहे हों। तो जब हमारे दोनों धागे ढीले चलते हैं तो ये आप ऊपर का धागा सेट करेंगे तो नीचे गड़बड़ हो जाएगा, नीचे का धागा सेट करेंगे तो ऊपर गड़बड़ हो जाएगा। ये प्रॉब्लम इसीलिए आती है क्योंकि हमारे जब दोनों धागे लूज चल रहे होते हैं तो इसलिए।
क्योंकि मीडियम चलना चाहिए। मीडियम से ज़्यादा अगर लूज आपके दोनों धागे हैं और आपने सिलाई मिला दी, सिलाई तो मिल मिला देंगे, मिल जाएगी ना वैसे भी, तो लेकिन क्या है वो कभी कदार नीचे दाना देने लगेंगे और कभी कदार आपके ऊपर दाना देने लगेंगे। अगर आप सही करेंगे तो ये प्रॉब्लम आती है। तो ये देखिए, ये हम तो देखिए ये पेंच हम टाइट कर देते हैं, ये वाला पेंच टाइट कर देते हैं। धागा खींच के आपको देख लेना है, आपका टाइट निकलना चाहिए। अब हम इसको और टाइट करते हैं। हाँ, अब टाइट है ये देखिए, और जैसा कि ये टाइट निकल रहा है, इतना भी ज़्यादा टाइट नहीं कि मतलब आपका धागा ही टूटने लगे खींचने पे, तो बस नॉर्मल, एक नॉर्मल से थोड़ा सा टाइट रखें। अब हम इसको लगाते हैं, बाबिन हमने लगा दी, ओके। अब देखिए इसकी हालत अभी मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए इस पर सिलाई लगा रहे हैं, टाइट हमने नीचे का कर दिया है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। नीचे का धागा टाइट है, ओके। अब देखिए ये आपकी कुछ ऐसी मशीन चलेगी। तो पहली सेटिंग आपको ये कर लेना है। नीचे का धागा देखिए आपका टाइट चल रहा है, बिल्कुल सही है। दूसरे स्टेप में आपको धागा ये खींच के देखना है, ये देखिए कितना फ्री चल रहा है, बिल्कुल ही फ्री है धागा ये। इसका कारण एक और होता है कि अगर आप ये पूरा टाइट कर देंगे पेंच, तब भी कभी कभार धागा हमारा फ्री रहता है। आपके इस तरीके से खींच के देखना है, फ्री रहता है। उस अगर ऐसी प्रॉब्लम है तो देख लेना, अगर इसके अंदर कचरा वगैरह हो ऐसा करके, तो उसे अच्छे से कपड़ा लगा के ऐसे करके खूब ऐसा करके खूब साफ कर लेना है अच्छे से, ओके। चाहे तो झांझ को मतलब अच्छे से आपको बिल्कुल साफ कर लेना है खूब अच्छी तरीके से। इससे क्या होता है, इसके अंदर कचरा वगैरह होता है तो उसकी वजह से धागा हमारा लूज रहता है। इसको टाइट कर दो तब भी, तो ऐसे में आपको ये भी चेक कर लेना है एक बार। और फिर भी अगर ये प्रॉब्लम आ रही है, मतलब कि आपका धागा फुल आपने ये पेंच टाइट कर दिया फिर भी ये जो है धागा आपके यहाँ से ढीला निकल रहा है, तो आपको ये झांझ चेंज कर देना है। इसकी जो प्लेटें होती हैं वो कट जाती हैं, ज़्यादा पुरानी हो जाती है झांझ, तो इसलिए ये प्रॉब्लम आती है। तो ऐसे में क्या होता है, आपका धागा कभी कभार आप चलाते हैं तो मशीन सही चलती है, लेकिन कभी कभार जहाँ पर आपका प्लेटें कटी हुई होती हैं वहाँ पर धागा पहुँच जाता है इसके अंदर, तो वहाँ से जो है लूजिंग आ जाती है। तो कभी कभार लूज होने लगता है, कभी कभार टाइट रहता है, क्योंकि नई होती हैं तो, तो एक बराबर होती हैं, लेकिन कट जाती हैं ये प्लेटें अंदर की, तो जो है ये कम ज़्यादा हो जाती हैं। तो इसकी वजह से आपका जो धागा है वो कहीं ढीला निकलने लगता है, कहीं टाइट निकलने लगता है, तो ये प्रॉब्लम सबसे बड़ी हो जाती है। तो इसकी वजह से आपकी सिलाई कभी कभार ऊपर दाना देने लगती है, कभी कभार नीचे दाना देने लगती है, तो ये प्रॉब्लम आती है। तो ऐसे में ये आप चेक करें, ओके। तो ऐसे में आपको पूरी झांझ चेंज कर देना है। तो पूरी झांझ चेंज कैसे करते हैं वो मैं आखिर में बताऊंगा। सिंपल सा स्टेप है, आपको कुछ नहीं करना, लेकिन उससे पहले हम अपनी सेटिंग सेट कर लेते हैं। अगर आपकी सेटिंग गड़बड़ है तो सेटिंग से आप सही कर सकते हैं। तो उसके लिए हम पहले इसकी सेटिंग आपको बताते हैं। तो ऐसे में क्या करना है आपको, इसको आपको टाइट कर देना है, ओके।
जैसे हमने बोबिन का धागा टाइट करा, ऐसे आपको ये वाला भी टाइट कर देना है। इतना ही रखें टाइट। ये देखिए ये जो पेंच है हमने इतना देखिए दबा दिया और खींच के देख लेना है आपका। हाँ, बोबिन के जितना टाइट है उतना ही टाइट निकल रहा है, ये नहीं निकल रहा है, उतना ही निकलना चाहिए, समझ गए ना। उसके बाद आपको क्या करना है, टेंशन तार इस तरीके से चला के देख लेना है। क्या होता है, कहते हैं बिल्कुल हल्का अगर टेंशन तार चलता है हमारा तो हमारी सिलाई ठीक से नहीं आती है। तो इसको आपको पेचकस लगा के इसको इस तरीके से घुमा सकते हैं और ये अपने आप ही टाइट, थोड़ा सा आपको टाइट रखना है इसको, समझ गए ना। तो नीचे का भी देखिए हमने टाइट कर दिया धागा और ऊपर का भी अपने धागा टाइट कर लिया। ओके, अगर ये टेंशन तार आपको पेचकस लगाने से यहाँ से नहीं घूमता है तो यहाँ पर एक पेंच लगा होता है, ये टापा निकालेंगे और पेंच को लूज करके आप इसको टेंशन तार को घुमा सकते हैं। पेंच वहाँ से लूज करेंगे, उसके बाद इस तरीके से घुमाएंगे तो ये घूम जाएगा। ओके, तो जितना भी टाइट करना हो पर नॉर्मल रखें टाइट, जब बहुत ज़्यादा भी नहीं। अब ये टाइट हो गया है। अब देखिए हम इसको चलाते हैं, ये ऊपर वाला भी हमने टाइट कर दिया और इधर वाला भी। लेकिन क्या होता है, अगर मान लीजिए आपकी झांझ ही खराब है, ये जैसे हमने बताया प्लेटें गड़बड़ हैं आपकी, तो ये आप कितना भी टाइट करते हैं ये ऊपर का धागा आपका लूज ही रहेगा। तो ऐसे में ये प्रॉब्लम होती है। बहुत से लोग टेंशन तार नहीं डालते हैं और इसको टाइट रखते हैं। टेंशन तार नहीं डालेंगे फिर भी दाना देगी, तो इसका भी आपको ध्यान रखना है। तो इसको डालना भी ज़रूरी होता है, दो रुपये का मिलता है, ज़्यादा महंगा नहीं मिलता है, तो आप इसको ज़रूर डालें, क्योंकि बड़ी मशीन अम्ब्रेला में ये एक मेन पार्ट होता है, मतलब मेन धागे की सिटिंग का, का एक मेन पार्ट होता है। तो इसको आप बहुत से लोग निकाल के फेंक देते हैं, तो इसको ना ऐसा ना करें। तो अब हम सिलाई लगाते हैं। अभी देखिए ऊपर से गड़बड़ थी, अब देखिए पहले गड़बड़ थी, अब हम देखिए ऊपर धागा टाइट करा, अब देखिए चला के हम चलाते हैं। तो देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी सिलाई निकल रही है, है ना। लेकिन अब ये सेटिंग इस तरीके से आपको करना है, बस इतना ही काम होता है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। तो झांझ कैसे चेंज होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आपको पेंच दिख रहा है होगा एक, अपनी मशीन में देखना ये पेंच है, इसको पेंच को आपको खोलना है, बिल्कुल नहीं बाहर निकलना है, लूज कर लें और उसके बाद ये देखिए बाहर पूरी आ गई। तो इस तरीके से आपकी पूरी झांझ बाहर निकल आएगी, स्प्रिंग स्प्रिंग सब कुछ निकल आता है। जब आप नई झांझ लेंगे तो उसमें सब कुछ पड़ा हुआ मिलेगा आपको, स्प्रिंग मतलब सब कुछ पूरी नई पैकिंग में होगी। उसके बाद ऐसे ही झांझ मिलेगी आपको, दोबारा से आएँ, पेंच ढीला करें और इसको फिट कर दें। इसको बिल्कुल बिल्कुल नहीं चिपकाना है इसमें, फिर आपका तार नहीं चलेगा। थोड़ी सी गैप रखें, जैसा कि इसमें गैप है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए ये इसमें गैप है ना स्प्रिंग चलने के लिए, तो इतना आपका गैप रहना चाहिए। उसके बाद ये पेंच आपको टाइट कर देना है।
तो क्या क्या करना है वो मैं आपको बता दूं। ये देखिए आपकी झांझ सेट हो गई, अगर नहीं लगा रहे हैं तो ऐसे ही सेट होगी वो भी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।